जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अप्रैल माह के पहले सप्ताह के सिंह राशि फल के बारे में। एक अप्रैल से सात अप्रैल तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा? इन दो दिनों में आप वो कौन से काम कर सकते हैं जो इन सात दिनों को आपके लिए बेहतर बना सकते हैं? अपने जीवन में खुशियाँ आप ला सकते हैं, अपने कार्य के बारे में आप सोच सकते हैं या किस तरह से आपको आने वाले समय में उपलब्धियाँ मिलेंगी, परेशानियाँ दूर होंगी, कैसे आप अपने लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे, ये सभी हम इन सात दिनों के बारे में जानेंगे ग्रह नक्षत्रों के आधार पर। तो सबसे पहले तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अभी जैसा कि पूरे ही भारत में लॉकडाउन चल रहा है और ऐसी स्थिति में जो लोग घर से काम कर रहे हैं उनका काम सही रूप से हम कह सकते हैं कि चल रहा है, लेकिन जो लोग अपने काम पर नहीं जा पा रहे हैं वो इस समय को कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं और इस समय में वो ऐसे क्या काम कर सकते हैं जिनसे वो अपने पूरे धैर्य के साथ अपने रास्ते पर खड़े रहें। इस समय में धैर्य से आपको काम लेना है और इस समय को आपको यूटिलाइज कैसे करना है ये भी हम जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए जानते हैं इन सात दिनों के बारे में। ये चंद्र राशि और लग्न पर आधारित है और साथ ही देखिए इन सात दिनों में बहुत सी ऐसी चीज़ें होने वाली हैं, बहुत से ऐसे शुभ दिन आने वाले हैं जिनका फ़ायदा आप इस समय उठा सकते हैं और उसका बेनिफिट आपको निश्चित रूप से अपने आगे आने वाले समय में देखने को मिलेगा जब आप काम पर लौटेंगे, दुकान पर लौटेंगे, नौकरी पर लौटेंगे। तो एक अप्रैल और दो अप्रैल दोपहर डेढ़ बजे तक की बात करते हैं। अगर चंद्रमा की स्थिति देखें तो चंद्रमा मिथुन राशि में होंगे। सिंह राशि की हम बात कर रहे हैं तो चंद्रमा आपके ग्यारहवें भाव में होंगे। और देखिए एक अप्रैल का जो दिन है उस दिन अष्टमी तिथि है और नौ अप्रैल नवमी तिथि है, पुष्य नक्षत्र है, रेवती नक्षत्र, सूर्य भी मीन राशि में है, जो आपकी राशि के स्वामी हैं वो मीन राशि में है, गुरु बृहस्पति की राशि में। शुक्र भी जो प्रेम के कारक ग्रह माने जाते हैं वो भी अपनी राशि में बैठे हुए हैं और शनि अपनी राशि में बैठे हुए हैं। तो अगर हम इन स्थितियों को देखें और सबसे बड़ी बात नवरात्रि की जो अष्टमी और नवमी तिथि होती है, देखिए वो जो तिथि होती है बहुत महत्वपूर्ण होती है, अपने आप में एक सिद्ध दिन माने जाते हैं। ये दो दिन ऐसे होते हैं कि इन दो दिनों का अगर आप लाभ उठाएं तो अपने जीवन में बहुत कुछ परिवर्तित कर सकते हैं। और अभी आप इस स्थिति में हैं कि आप इन दो दिनों में लाभ उठा सकते हैं, इन दो दिनों में आप वो काम कर सकते हैं जिनसे आपको आने वाले समय में व्यापार में, नौकरी में, दुकान में, सब में फ़ायदा होता हुआ ज़रूर दिखाई देगा।
तो इन दिनों में आप क्या कर सकते हैं? तो देखिए, अष्टमी का दिन और नवमी का दिन कंजक पूजा का दिन होता है, यानी कन्याओं की पूजा अर्चना की जाती है। और अभी ये संभव नहीं है, अभी कंजक पूजा नहीं होंगी। और आपसे निवेदन है कि इन दिनों में आप करें बिना कंजक पूजन आप ना करें। इसके अलावा आप दान कर सकते हैं, अगर आपको कुछ कंजक पूजन के अलावा आप दान कर सकते हैं गरीबों को। और कुछ ऐसे आध्यात्मिक उपाय आप कर सकते हैं इन दो दिनों में जो आपके जीवन को सुखी और संपन्न बना सकते हैं। अभी आप ये नहीं कह सकते कि वक्त नहीं है, क्योंकि ये ऐसा वक्त है जब आप अपने परिवार के साथ हैं और परिवार को और जीवन को सुखी बनाने के लिए इन दो दिनों का पूरा फ़ायदा आप उठाएँ, क्योंकि अष्टमी और नवमी इन दो दिनों में आप अपने जीवन में सुख समृद्धि शांति पा सकते हैं, बुरी नज़र से बच सकते हैं, सभी समस्याओं को, कलह को दूर कर सकते हैं। तो उपाय हम आपको ऐसे बताएँगे जिसके लिए आपको बाहर भी नहीं जाना होगा, यानी कुछ खरीदने के लिए बाहर नहीं जाना होगा। ऐसे ही उपाय आपको इन दो दिनों में करने हैं। और वो क्या करने हैं? तो देखिए, इन दो दिनों में आप अष्टमी और नवमी के दिन आप श्री सूक्त का पाठ शुरू कर दें। इन दो दिनों में श्री सूक्त का पाठ आप ज़रूर करें। अगर आपके घर में आर्थिक संकट है, पैसों की कमी है, व्यापार नहीं चल रहा है, दुकान अच्छे से नहीं चल रही है, नौकरी से आप परेशान हैं या किसी भी तरह का आर्थिक संकट है, कर्ज ले रखा है, तो ऐसे में इन दो दिनों में श्री सूक्त का पाठ करना आपके लिए जीवन भर की खुशियाँ आपके लिए लेकर आ सकता है। पूरा फायदा इन दिनों में आप उठा सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं? इसके अलावा आप दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पाठ माना जाता है नवरात्रि में। और ऐसे में अष्टमी और नवमी के दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ बहुत ही लाभदायक होता है। आपको इनके फायदे जीवन में ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो इन दो दिनों का पूरा लाभ आप उठा सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से माँ लक्ष्मी का वास होगा, दुर्गा माँ आपके सभी दुखों को हर लेगी। हम भी अपने चैनल पर आपको देखिए जो महत्वपूर्ण पाठ है उनका आ, आ, पाठ हम आपके लिए ज़रूर लेकर आएंगे, वीडियो ज़रूर डालेंगे। आप वहाँ से भी अष्टमी और नवमी के दिन ये पाठ ज़रूर सुन सकते हैं। तो ज़रूर करें आप, और इस दिन आप नौ दीपक ज़रूर जलाएं। इससे माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में होगा, धन धान्य की कमी नहीं होगी। तो ये ऐसा समय है जब आप इसका इन उपायों को करके अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। तो ज़रूर करें इन कामों को। और अगर हम देखिए आपके जीवन, आपकी दिनचर्या की बात करें तो चंद्रमा आपके एकादश भाव में होंगे, ग्यारहवें भाव में होंगे, जो कि लाभ का भाव कहा जाता है। और यहाँ लाभ भाव में गोचर आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स लेकर आ सकता है। अगर आप वर्क फ्रॉम होम के चलते घर में काम कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपके काम तेज़ गति से होगा और आप अपने काम से अपने बॉस को प्रसन्न कर पाएँगे। और इस समय देखिए आपकी जो इच्छाएँ होंगी वो काफ़ी बड़ी रहेंगी और तो आपको इच्छाओं के वशीभूत नहीं होना है, क्योंकि एक इच्छा पूरी होने पर दूसरी इच्छा जागती है। इच्छाएँ ऐसी होती हैं जो कभी ख़त्म नहीं होती। तो ऐसे में आपको अपने परिवार के साथ समय बिताना है, अपने जो घर में कुछ अपनी संतान है उनके साथ वक्त बिताना है, उनकी परेशानियों को समझना है, उनके साथ काम करना है, यानी आपका पूरा सहयोग इस समय अपने परिवार की तरफ होगा। अगले दिनों की बात करते हैं तो देखिए यहाँ जो स्थितियाँ होंगी, दो अप्रैल दोपहर से तीन और चार अप्रैल शाम पाँच बजे तक चंद्रमा बारहवें भाव में होंगे और ये बारहवां भाव जो होता है ये व्यय का भाव होता है, खर्चे का भाव होता है। और यहाँ एक तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा। बारहवें भाव के चंद्रमा में स्वास्थ्य का आप ज़रूर ध्यान रखें। और ये समय जो होगा आपके लिए कुछ लाभदायक स्थितियाँ भी बनाएगा। कुछ उपाय आप लोग को इस समय भी करने चाहिए। एक तो इन दिनों में आप भावनात्मक काफ़ी रहेंगे, छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर भावुक हो सकते हैं। कुछ अतीत की यादों को आप याद करेंगे जो आपकी आंखों के सामने आती रहेंगी, जो आपको काफ़ी संवेदनशील बना सकते हैं, काफ़ी भावुक बना सकते हैं। तो इस समय आपको भावनाओं में नहीं बहना है और भावनाओं में बहकर तो किसी भी तरह का निर्णय बिल्कुल नहीं लेना है। ये समय है कि आप जो आपके जीवन में जिस तरह के भी उतार चढ़ाव हैं उन चुनौतियों को आसानी से हल कर पाएँ, ऐसे हल आपको खोजने हैं। और सबसे ज़्यादा ज़रूरत है आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना है। इन दिनों में गुस्से पर गुस्सा अधिक आ सकता है, उग्र स्वभाव हो सकता है, तो उस पर नियंत्रण आपको रखना होगा। और देखिए चार अप्रैल का जो दिन है वो एकादशी का दिन भी है, जो कि कामदा एकादशी के नाम से जानी जाती है। कामदा एकादशी का मतलब होता है कामनाओं को पूरा करने वाली एकादशी, यानी इस दिन जो मांगा जाए वो भगवान विष्णु जरूर देते हैं। अगर आप एकादशी का व्रत करते हैं तो पूरी श्रद्धापूर्वक व्रत करें, भगवान विष्णु से सच्चे मन से आप मांगें और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आप इस दिन कर सकते हैं। और साथ ही अगर व्रत नहीं रखते हैं तब भी आप इस दिन विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ जरूर करें। भगवान विष्णु आपकी हर कामनाओं को पूरी इस दिन कर सकते हैं। और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जब भी आप साथ साथ करते रहें, क्योंकि इस दिन देखिए जो पूजा की जाती है चार अप्रैल का दिन भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना की जाती है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है, बहुत अधिक फल देने वाला होता है। तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ इस दिन करना आपके लिए एक सोने पर सुहागा जैसा हो सकता है। तो इन दिनों का देखिए आपको लाभ उठाना है, ये नहीं सोचना है कि क्या करें कैसे करें, बोर हो गए हैं या ऐसी स्थितियां मन में ना लाकर उनका आप उनको आप उपयोगी दिन उपयोगी दिन आप बना सकते हैं। परिवार के काम करने के साथ साथ जो श्रद्धा भाव है, जो आपका कर्म है, उसको करना है आपको।
क्योंकि इसका रिजल्ट निश्चित रूप से देखने को ज़रूर मिलेगा। हर बार मैं कहती हूँ, हर की ज़रूर देखने को मिलेगा, क्योंकि ये दिन ऐसे हैं कि इनका रिजल्ट आपको ज़रूर मिलना है अगर आप इन उपायों को करते हैं। तो दोस्तों, अब अगले दिन की बात करते हैं। पाँच और छः अप्रैल शाम साढ़े पाँच बजे तक चंद्रमा आपके लगन में होंगे, चंद्रमा आपकी लगन में आ जाएंगे। और छः अप्रैल का जो दिन है वो देखिए सोमवार का दिन है, त्रयोदशी भी है और यहाँ ये भगवान शंकर का दिन होता है। और आपके प्रथम भाव में चंद्रमा का सक्रिय होना आपको ऊर्जा से भर देगा, बहुत एनर्जेटिक आप रहेंगे। और ख़ास तौर से देखिए, आप जो हम महिलाओं की बात करें तो महिलाएं इस दिन को यूटिलाइज़ कर सकती हैं। वो इस समय अपने परिवार के लिए कुछ ऐसे निर्णय ले सकती हैं जो काफ़ी काबिल तारीफ़ होंगे। और अगर जो महिलाएं कामकाजी हैं और घर बैठकर अपने काम को कर रही हैं तो उनके लिए बहुत फ़ायदे का ये दिन रह सकता है। उनको इस समय अपनी, उनके काम से खुश होकर बॉस ज़रूर उनको कुछ तरक्की के सुझाव आपको इस समय मिल सकते हैं, कुछ तरक्की की तरफ आपको बढ़ना इस समय मिल सकता है। तो जब ऐसी स्थितियां होती हैं तो आपको उनका फ़ायदा उठाना चाहिए। तो ये दिन आपके लिए अच्छा होगा, आप अच्छे दिखने संवरने का काम इस दिन कर सकते हैं। और अगर हम आपकी लव लाइफ की बात करें तो इस समय देखिए, एक तो अपने प्रेम संबंध जो हैं, जो लव लाइफ में है, वो अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे। तो इस समय किसी निर्णय को लेकर आप काफ़ी व्यस्त रह सकते हैं। और लॉकडाउन के बीच देखिए, लव लाइफ को संतुलित किस तरह से आपको रखना है, ये आप कुछ प्लानिंग ज़रूर कर सकते हैं। संयम रखना आपके लिए काफ़ी अच्छा इस समय रहेगा, जो आपके जीवन में सुकून लेकर आएगा। साथी के साथ अच्छा समय आपका व्यतीत होगा, साथी की इच्छाओं को पूरा करने की आप बढ़ेंगे, उनकी कमियों, उनकी खूबियों को आप जानेंगे और हर चीज़ में सामंजस्य बनाकर चलेंगे। इस समय देखिए, आप अपनी संतान के प्रति काफ़ी समर्पित होंगे, उसकी तरफ ध्यान आप देंगे और स्थितियों को जो है आपको नॉर्मल रखना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। स्थितियों को नॉर्मल रखें और इस समय का लाभ उठाएं। धर्म कर्म में रुचि आपकी रहेगी और ये समय ऐसा है कि आप इसका लाभ उठाएं तो बहुत अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं अपने आगे आने वाले जीवन के लिए। इस समय अवधि में मन आपका विचलित हो सकता है, तो अपने मन को काबू में रखना है और सही से इस समय का आपको लाभ उठाना है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना।